तो यार भयंकर सर से एक सवाल मैंने शॉर्ट्स में पूछा था कि सर semi circle में जितने भी हम ट्रायंगल्स बनाते हैं यूजिंग डायमीटर और एक पॉइंट जो है ट्रायंगल का सर्कल के पेरीफेरी पर रखकर, तो जितने भी ट्रायंगल्स बनाते हैं वो Right angle triangle क्यों बनते हैं? तो सबसे पहले मैं आप सभी लोगों से कमेंट बॉक्स में जानना चाहता हूं कि कितने बच्चों को सही सही पता है और कितने बच्चों ने इसे रट रखा है कि हाँ भैया जितने भी ट्रायंगल बनते हैं उसके Right angle triangle ही बनते हैं। आज मैं आपको प्रूफ इसको करके बताऊंगा कि ऐसा होता क्यों है, ठीक है। दो तरीके से प्रूफ इसके पढ़ेंगे और वो इलेवन ट्वेल्थ वाला कॉन्सेप्ट जो सूरज सर पढ़ा रहे थे वो वाला कॉन्सेप्ट नहीं, टेंथ लेवल का कॉन्सेप्ट मैं आपको समझाऊंगा और बहुत अच्छे तरीके से ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये semi circle है, ठीक है, और इस डायमीटर का यूज करके एक ट्रायंगल मैंने बनाया, या कोई भी मैं ट्रायंगल बनाता हूं, आपको भी पता होना चाहिए कि कोई भी ट्रायंगल आप बनाइए भैया, इस पॉइंट से लेकर आपने इसको लिया, ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, इस पॉइंट से लेकर मान लीजिए मैं आपने ऐसे बनाया, ये भी Right angle triangle होता है। सपोज आपने ऐसे बनाया, ये भी Right angle triangle होता है। सपोज आपने ऐसे बनाया, ये भी Right angle triangle होता है। अब ऐसा होता क्यों है, आइए सीखते हैं। तो आपको मैंने एक, आपने सर्कल अगर चैप्टर पढ़ा होगा तो आपने एक थ्योरम पढ़ा होगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने एक आर्क ले लिया ए बी, इस आर्क से आपने ए पॉइंट से सेंटर को मिलाया और बी पॉइंट से आपने सेंटर को मिलाया। अगर आपसे कहा गया कि भैया अगर ये एंगल थीटा है, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा, ये कॉन्सेप्ट बहुत यूजफुल है। अगर ये एंगल थीटा है तो सर्किल के अदर पार्ट पे, इस माइनर आर्क के अदर पार्ट, अब अदर वाला पार्ट, ये वाला मेजर आर्क, इस पर कहीं भी, भी आप इस पॉइंट से इसको मिलाते हैं तो अगर ये थीटा है तो ये कितना होता है, कहोगे भैया थीटा बाई टू। अब इसका प्रूफ आप अलग तरीके से पढ़ सकते हो, वो मैं किसी अलग वीडियो में बता दूंगा, लेकिन ये होता है, ये प्रूफ्ड रिजल्ट है। ये अगर थीटा है तो ये थीटा बाई टू होता है, कहीं पे भी बना लो, अगर ये थीटा है तो ये थीटा बाई टू होता है। क्लियर? ठीक है, ये बात सबको क्लियर है। अगर ये बात क्लियर है तो इसी फिगर में अब मैं तुम्हें एक semi circle यहां बनाता हूं। अब मैं तुमसे पूछता हूं अगर ये सेंटर है, सपोज यहां पर मैंने क्या किया, सर्कल को दो पार्टों में ऐसे डिवाइड किया, ठीक है, ठीक है, ये आपका अलग आर्क है और ये अलग आर्क है, ठीक। अब मैं आपसे पूछता हूं कि ये वाला एंगल कितना होगा। अगर सपोज करो, सपोज करो ये एक semi circle, इसको मिला दो और यहां सीखो, सपोज करो एक ये सर्कल हो गया, ठीक, बहुत बढ़िया समझना इस कॉन्सेप्ट को। सपोज मैंने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। अब मैं तुमसे कहता हूं कि ए बी पॉइंट ले लिया, ये नीचे वाला आर्क दिख रहा है, अब ये एंगल कितना होगा, कहोगे भैया स्ट्रेट लाइन होगी, डायामीटर होगा, तो ये 180 डिग्री होगा। अब देखो ये वाला कॉन्सेप्ट, अगर इस नीचे वाले आर्क से ये सेंटर से एंगल कितना बनाना 180 डिग्री, अब इस आर्क पे नहीं, अब एक पॉइंट किसी और पे लेते हो तो ये अगर 180 है तो ये कितना होगा, कहोगे डेफिनेटली भैया 90 होगा।
अब इसी सेगमेंट में तुम्हें यह भी पता है कि ये थीटा बाई टू तो ये भी थीटा बाई टू, और कोई बनाओगे तो ये भी थीटा बाई टू, तो सारे तो बराबर ही होंगे। तो इसका मतलब भैया ये भी बनाओगे तो वो भी 92, 90, ये भी 90, ये भी 90, ये भी 90, सारे के सारे 90 होंगे। क्लियर? इतनी बात सबको समझ में आई। अब एक इसका दूसरा प्रूफ है, आइए उस प्रूफ को समझिए, वो भी बहुत मजेदार चीज है। सपोज मैंने यहां पर एक सर्किल बना लिया और यहां पर इस तरह से ऐसे खींच दिया। अब तुमसे कहा गया कि आप यहां पे प्रूव करो कि ये एंगल 90 डिग्री है, ठीक। ये आपका सेंटर है, ओ पॉइंट, ये है ए पॉइंट और ये है बी पॉइंट। क्लियर? बहुत ध्यान समझने की कोशिश करिएगा, मजा आ जाएगा आपको, ठीक है। अगर मैं तुमसे कहूं कि तुम इस पॉइंट को, ये जो आर है या पी है, इसको सेंटर से मिला दो, तो ये तुम कहोगे भैया ये भी रेडियस, ये भी रेडियस, ये भी रेडियस, समझ में आ रहा है ना? हाँ, ये भी रेडियस, ये भी रेडियस, ये भी रेडियस। अब मैं तुमसे कहता हूं कि अगर ये आइसोसेलेस ट्रायंगल बन रहा है तो ये अगर एक्स है तो ये भी कितना होगा, एक्स होगा। बोलो हाँ या ना? अगर ये एक्स है तो ये भी एक्स होगा। बहुत बढ़िया। अब मैं तुमसे कहता हूं कि अगर ये वाई एंगल है तो ये भी वाई एंगल होगा। बोलो हाँ या ना? हाँ होगा भैया। अच्छा मैं तुमसे कहूं कि ये एक्सटीरियर एंगल इस ट्रायंगल का है क्या? कहोगे हाँ भैया। अगर ये एक्स है तो ये एक्स है तो ये कितना होगा, ये टू एक्स होगा भैया। क्लियर? और अगर ये वाई है और ये वाई है तो ये वाला एंगल इसका एक्सटीरियर एंगल होगा, तो ये कितना होगा, टू वाई होगा। अब आपको ये पता है two x plus two y की वैल्यू कितनी है, कहोगे वन एट्टी होगी भैया। तो two x plus two y is equal to one eighty, तो x plus y is equal to क्या आया, 90 डिग्री। अब आपको पता है ना कि एक्स प्लस वाई आपका कहाँ है, ये है एक्स प्लस वाई, तो ये ऑलवेज कितना होगा, 90 डिग्री। तो बोलो बच्चों ये बात समझ में आई? तो बहुत बढ़िया चीज है, बहुत सारे बच्चे इस रिजल्ट को याद रखते हैं, लेकिन इस रिजल्ट के पीछे का लॉजिक क्या है ये बहुत सारे बच्चों को नहीं पता हो। मैं मानता हूं कि 80 टू 90% बच्चों को नहीं पता होता है, क्योंकि वो टेंथ तक ये चीजों को रटते हैं, समझते नहीं है। तो समझ के पढ़ेंगे चीजों को, कभी रटना नहीं पड़ेगा, आपको लॉजिक पता होना चाहिए। रटना तो है ही, रिजल्ट याद होना चाहिए, बट उसके पीछे का लॉजिक आपको पता होना चाहिए, ठीक है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस तरह के ढेर सारे वीडियो इस चैनल पर आपको मिलते रहेंगे, कॉन्सेप्ट भी हम पढ़ाते रहेंगे और आपको बूस्ट करते रहेंगे। जय हिंद।